Hello friends, welcome to Starlight Education. Starlight Education में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे क्लास 11th की agriculture सब्जेक्ट और agriculture सब्जेक्ट का चैप्टर नंबर फर्स्ट पढ़ेंगे, जो कि इंग्लिश में भी पढ़ेंगे और हिंदी में पढ़ेंगे। ठीक है, तो यानी कि इस वीडियो को इंग्लिश मीडियम वाले भी देख सकते हैं और हिंदी मीडियम वाले भी देख सकते हैं। और चैप्टर फर्स्ट का नाम है Indian agriculture history branches scope and importance, यानी कि भारतीय कृषि का इतिहास, शाखाएँ, महत्व व क्षेत्र। तो आज हमारा वीडियो नंबर फोर्थ है। ठीक है, यदि इससे पहले आपने फर्स्ट वीडियो, सेकंड वीडियो और थर्ड वीडियो, इन तीनों वीडियो को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इन तीनों वीडियो की लिंक दे दी गई है, वहाँ से आप इन तीनों वीडियो को देख सकते हैं। ठीक है, तो आज हमारा चौथा वीडियो है चैप्टर फर्स्ट से रिलेटेड, जिसका नाम है BRANCHES OF AGRICULTURE, यानी कि आज हम जो कृषि है उसकी शाखाएँ के बारे में पढ़ेंगे कि कितनी शाखाएँ होती है और कौन सी शाखा में कौन सी पढ़ाई की जाती है। तो सब फर्स्ट आती है एग्रोनॉमी, यानी कि एग्रोनॉमी में किससे रिलेटेड पढ़ाई की जाती है, किससे संबंधित पढ़ाई की जाती है, तो वो की जाती है क्रॉप प्रोडक्शन और सॉइल प्रोडक्शन से रिलेटेड पढ़ाई एग्रोनॉमी जो ब्रांच है इसमें की जाती है। ठीक है, यानी कि फसल उत्पादन और मृदा उत्पादन से संबंधित अध्ययन एग्रोनॉमी जो ब्रांच है agriculture की उसके अंतर्गत की जाती है। ठीक है, सेकंड है हॉर्टिकल्चर। हॉर्टिकल्चर जो ब्रांच है उसमें किससे रिलेटेड पढ़ाई की जाती है, तो इसमें की जाती है फ्रूट्स, वेजिटेबल, फ्लावर से संबंधित पढ़ाई जो है, अध्ययन जो है वो हॉर्टिकल्चर ब्रांच के अंतर्गत की जाती है। ठीक है, तो हॉर्टिकल्चर को हिंदी में बागवानी कहा जाता है। तो इसके अंदर फल, सब्जी, पुष्प, इनसे संबंधित जो अध्ययन होता है वो हॉर्टिकल्चर ब्रांच में होता है। ठीक है, थर्ड ब्रांच आती है एनिमल हस्बेंड्री। तो एनिमल हस्बेंड्री में क्या होता है, scientific study of raising animal is done under this branch, यानी कि पशुओं को पालने का जो वैज्ञानिक अध्ययन है वो इस शाखा के अंतर्गत किया जाता है। ठीक है, रेजिंग एनिमल यानी कि पशुओं को पालना, तो पशुओं को किस तरह से पाला जा सकता है, उनको पालने के लिए क्या जुगाड़ बिठाने चाहिए, किस प्रकार से पाला जा सकता है, इससे रिलेटेड जो अध्ययन है वो एनिमल हस्बेंड्री जो ब्रांच है इसके अंतर्गत किया जाता है। फोर्थ आती है अपनी एपीकल्चर। तो the studies related to bee keeping and animal farm honey farming are done under this branch, यानी कि इस शाखा में हम क्या पढ़ते हैं, इस शाखा में हम मधुमक्खी पालन और शहद पालन, या कि यानी कि मधुमक्खी पालन किस प्रकार से करना है और शहद का पालन किस प्रकार से करना है, इससे संबंधित जो हम पढ़ाई करते हैं वो एपीकल्चर ब्रांच में करते हैं। ठीक है, बहुत ईजी है। फिफ्थ है फिशरी। ठीक है, यहाँ पर ई लगाना भूल गया हूँ तो फिशरी लगा देना। तो फिशरी में क्या होता है कि studies related to fisheries and production are carried out under this branch, यानी कि इस ब्रांच में जो है वो मछली पालन और उसके उत्पादन से रिलेटेड, मछली के पालन व मछली के उत्पादन से रिलेटेड जो है अध्ययन इस ब्रांच के अंतर्गत किया जाता है। ठीक है, यानी कि फर्स्ट मछली का पालन किस प्रकार से करना है और मछली का उत्पादन किस प्रकार से, उसका प्रोडक्शन जो है वो किस प्रकार से इंक्रीज किया जा सकता है, उससे रिलेटेड जो अध्ययन है वो हम इस ब्रांच के अंतर्गत करते हैं। सिक्स्थ आती है सेरिकल्चर। तो scientific study of sericulture production is conducted under this branch, यानी कि जो ये, ये शाखा है सेरिकल्चर जो शाखा है वो एक AGRICULTURE की शाखा है और इसके अंतर्गत जो है हम रेशम कीट पालन और रेशम के उत्पादन का जो वैज्ञानिक अध्ययन करते हैं इस शाखा के अंतर्गत। वापस बताता हूँ, यानी कि इस शाखा के अंदर अंतर्गत हम क्या करते हैं, रेशम कीट पालन, यानी कि रेशम कीट जो है उसका पालन किस प्रकार से किया जाता है और रेशम, रेशम का जो उत्पादन है उसको बढ़ाने से संबंधित जो अध्ययन किया जाता है वो इस शाखा के अंतर्गत किया जाता है। ठीक है, अब सेवन्थ आती है अपनी लाख कल्चर। ठीक है, तो लाख कल्चर में क्या होता है, तो इस ब्रांच में हम किसकी स्टडी करते हैं, तो the study related to lac production are conducted under this branch, यानी कि लाख का उत्पादन किस प्रकार से बढ़ाया जा सकता है, तो इससे संबंधित जो हम पढ़ाई करते हैं वो लाख कल्चर जो ब्रांच है इसके अंतर्गत करते हैं। तो लाख का जो प्रोडक्शन है वो कैसे इंक्रीज किया जा सके उससे रिलेटेड हम पढ़ाई करते हैं। एट्थ ब्रांच आती है फॉरेस्ट्री। तो under this branch studies related to growth and use of plant growing in forest are done, यानी कि इस ब्रांच के अंतर्गत हम क्या करते हैं कि जो वन होते हैं यानी कि जो जंगल होते हैं उनमें जो लगने वाले जो पेड़ पौधे होते हैं उनमें जो ग्रो करते हैं प्लांट्स, उनका हम अध्ययन करते हैं कि उनमें जो कौन-कौन किस किस प्रकार के जंग वन में पौधे लगे हुए हैं, उनकी बीमारी किस प्रकार की होती है, उनको किस कितना पानी, पानी की ज़रूरत होती है वन में लगे पौधों को, और कौन-कौन सी दवाई की ज़रूरत होती है वगैरह, इससे रिलेटेड जो हम पढ़ाई करते हैं वो इस ब्रांच में करते हैं। ठीक है, अब अपनी जो ब्रांच आती है वो आती है मशरूम कल्चर, यानी कि इस ब्रांच के अंदर हम किसकी पढ़ाई करते हैं, मशरूम के प्रोडक्शन से रिलेटेड हम पढ़ाई, पढ़ाई करते हैं मशरूम कल्चर जो ब्रांच है इसके अंतर्गत, यानी कि मशरूम का उत्पादन को कैसे बढ़ाया जा सकता है। ठीक है, तो मशरूम से रिलेटेड हम जो पढ़ाई करते हैं वो इस ब्रांच में करते हैं। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। टेंथ आती है पोल्ट्री। ठीक है, पोल्ट्री में क्या करते हैं हम, जो मुर्गी पालन करते हैं उसका वैज्ञानिक अध्ययन करते हैं इस शाखा के अंतर्गत, यानी कि मुर्गी का पालन किस प्रकार से करना चाहिए। ठीक है, यदि इसके उत्पादन को बढ़ाना है तो कैसे बढ़ाया जा सकता है, मुर्गी में लगने वाले रोग, ठीक है, और उन रोगों से कैसे मुर्गी को बचाया जा सकता है, इससे रिलेटेड जो हम अध्ययन करते हैं वो इसके अंतर्गत करते हैं। ठीक है, और इलेवेंथ आती है एंटोमोलॉजी।
तो scientific study related to the effect on crop are done under this branch, यानी कि इस ब्रांच के अंतर्गत हम क्या करते हैं, फसलों पर लग, लगने फसलों पर लगने वाले प्रभाव की स्टडी हम इस शाखा के अंतर्गत करते हैं। यानी कि जो हमारी फसल होती है, क्रॉप होती है, उस पर किस किस प्रकार के इफ़ेक्ट पड़ रहे हैं, यानी कि प्रभाव पड़ रहे हैं, उन प्रभाव की जो पढ़ाई है वो इस शाखा के अंतर्गत की जाती है कि उस इफ़ेक्ट को कैसे कम किया जा सकता है और अपनी फसल को बचाया जा सकता है, ठीक है। ऐसी बहुत सी फसलें होती है, आप जानते हो, बहुत सी क्रॉप है और बहुत से प्रकार के इफ़ेक्ट है। इन इफ़ेक्ट से फसलों को बचाना, इस प्रकार से जो इस प्रकार की जो पढ़ाई की जाती है वो इस शाखा के अंतर्गत की जाती है, जिसका नाम है एंटोमोलॉजी, ठीक है। नेक्स्ट पढ़ते हैं agriculture एक्सटेंशन। तो under this branch studies related to the latest information from the laboratory to the farmer are conducted. यानी कि इस शाखा में क्या होता है कि जो कोई भी लेटेस्ट इंफॉर्मेशन होती है, ठीक है, लेबोरेटरी से, यानी कि जो प्रयोगशालाएं होती है हमारे भारत में, तो इनसे जो प्रयोगशालाएं हैं उनसे लेटेस्ट इंफॉर्मेशन जो है वो फार्मर तक पहुंचाना, ठीक है, फार्मर तक पहुंचाना, इससे रिलेटेड जो पढ़ाई की जाती है वो इस शाखा के अंतर्गत की जाती है कि किस प्रकार से जो हमारी लेबोरेटरी है उनसे लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन को फार्मर तक पहुंचाया जा सके, जिससे कि उस इन्फॉर्मेशन से उस फार्मर का बेनिफिट हो, ठीक है, कोई बेनिफिट वाली इन्फॉर्मेशन हो तो उस फार्मर को बेनिफिट हो, ठीक है, किसी भी स्कीम के बारे में हो गया, किसी भी रोग के बारे में हो गया कि किसी की फसल को रोग के कैस, कैसे बचाया जा सकता है, यदि लेबोरेटरी ने इसके ऊपर रिसर्च की है तो वो उस इन्फॉर्मेशन को किसान तक पहुंचाना, ठीक है, किस प्रकार से पहुंचाया जा सकता है वगैरह, इससे रिलेटेड जो पढ़ाई की जाती है वो agriculture एक्सटेंशन ब्रांच से की जाती है। अब थर्टींथ ब्रांच आती है एग्रीकल्चरल इकोनॉमिक्स, ठीक है। तो इस ब्रांच में हम क्या पढ़ते हैं कि calculation of agricultural cost income is studies under this branch, यानी कि इस ब्रांच के अंतर्गत हम agriculture में कितना खर्चा हो रहा है, जो कृषि कार्य कर रहे हैं उनमें कितना खर्चा हो रहा है और हमें किस कितनी इनकम हो रही है, इससे संबंधित किस प्रकार से कैलकुलेशन की जा सकती है, ठीक है। तो कैलकुलेशन इस जो खर्चा हो रहा है और जो इनकम हो रही है उसके जो कैलकुलेशन करना जो हम सीखते हैं वो इस शाखा के अंतर्गत सीखते हैं कि किस प्रकार से हम कैलकुलेशन कर सकते हैं खर्च की और आय की, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, फोर् फोर्टीन्थ जो है वो है प्लांट पैथोलॉजी, ठीक है। तो under this branch studies related to various disease causes and control of plant disease are carried out, यानी कि इस शाखा में हम क्या पढ़ते हैं कि किसी भी प्लांट पर लगने वाली बीमारी, उसके कारण, और उसको कैसे कंट्रोल किया जाता है, उस बीमारी को कैसे नियंत्रण किया जाता है, इससे संबंधित जो हम अध्ययन करते हैं वो प्लांट पैथोलॉजी में करते हैं, ठीक है। यानी कि, कि कोई भी प्लांट है उस पर कोई भी डिजीज़ लग गई है तो उस डिजीज़ का क्या कारण है, उसको कैसे कंट्रोल किया जा सकता है, इससे संबंधित जो पढ़ाई होती है, इससे संबंधित जो अध्ययन होता है वो हम इस शाखा के अंतर्गत करते हैं। तो एक से लगाकर चौदह शाखाएँ आपकी कंप्लीट हो गई है, ठीक है। यदि आप ये इस प्रकार के कंप्लीट नोट्स चाहते हैं तो आप कंप्लीट नोट्स जो है वो टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का नाम है starlite education, ठीक है। तो starlite education से आप ये सारे नोट्स जो हैं वो डाउनलोड कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री है। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.